सो हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। Intraday Bulls में फिर से आपका स्वागत है। तो आज के इस नए और नई वीडियो में हम आपके लिए फिर से काफ़ी अच्छे स्टॉक्स को लेके आए हैं जो आने वाले टाइम में काफ़ी प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। और अगर आपको लगता है मेरे चैनल से मिलेगी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। इस चैनल पे ज़्यादातर हम करते हैं बात स्विंग ट्रेड, प्राइस एक्शन और पोजिशनल ट्रेड पे। तो अगर आपको लगता है मेरे चैनल से हेल्प मिलेगी तो ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। तो जो पहला स्टॉक है वो है बेल। इसमें काफ़ी अच्छा, अच्छा ब्रेकआउट आया, ए, एक रेंज ये फॉर्म हो रहा था। यहाँ पर हमें एंट्री लेना ये यहाँ पर रिस्की हो सकता था, इसीलिए मैंने पहले आपको नहीं बताया था। पर ये एरिया के ऊपर ये स्टॉक अभी एंट्री लेने के लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। अगर कल का जो कैंडल है इस लेवल पे होल्ड कर लेता है या इस जोन को एक बार आके रिटेस्ट करके वापस में क्लोज हो जाता है तो काफ़ी चांस है कि आगे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव मोमेंटम आए और स्टॉक स्विंग ट्रेड के लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है। यहाँ पर आपको वॉच आपको करना है और जो रेजिस्टेंस आपको मिलने वाला है वो फ़िलहाल ऐसा कुछ हो सकता है कि जब तक ये ट्रेंड लाइन एक एरिया है यहाँ से ये इम्पोर्टेंट एक हो सकता है एक, एक रेजिस्टेंस के लिए फ़िलहाल। और इसको भी अगर आने वाले टाइम में तोड़ता है तो चांस है कि आगे अच्छा अपमूव आ सके। तो इसे आपको वॉच लिस्ट में ऐड कर लेना है कल के लिए। और दूसरा जो स्टॉक है वो है महिंद्रा एंड महिंद्रा। अब देख सकते हैं जो ये कैंडल यहाँ पर फॉर्म हुआ कि तो स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग में नहीं है, तो चांस है कि कल अगर ब्लैक कैंडल यहाँ पर आ जाए, चांस है कि स्टॉक तुरंत फॉल हो सकता है कुछ टाइम में। तो आप यहाँ पर फ्यूचर शॉर्ट आराम से कर सकते हैं। पर अगर इसके ऊपर हो जाता है क्लोज तो आपको वॉच करना है पहले इस जोन पे, क्योंकि यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग ऐसे हो चुका है। तो ये एरिया इम्पोर्टेंट है, यहाँ पर काफ़ी सप्लाई है, तो आपको वॉच करना है इस लेवल पे। फिलहाल आप ये भी देख सकते हैं जो हमारा पिछले वीडियो में टारगेट था वो भी एक एरिया इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि ये पहले का एक रेजिस्टेंस है। तो इस एरिया में कंसोलिडेशन का चांस है और अगर स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग मिलता है या अगला कैंडल जो वन डे टाइम फ्रेम में इसके नीचे क्लोज होता है तो ये इम्पोर्टेंट एरिया हो सकता है। यहाँ पर अगर इसके नीचे हो जाए क्लोजिंग तो शॉर्ट आप कर सकते हैं। और सिमिलर में यहाँ पर अगर इसके ऊपर क्लोजिंग आ जाए तो ये एरिया कंसोलिडेशन वाला एक हो सकता है।
तो अगला स्टॉक जो है वो है बी इसमें हम देखते हैं वीकली टाइम फ्रेम में। तो ये स्टॉक काफ़ी अच्छा है और इसमें काफ़ी टाइम के बाद आ, ये एक लेवल है 2018 का, उसका इसमें ब्रेकआउट आया है। तो अगर इसमें वन डे में, वन डे टाइम फ्रेम में अगर इसमें एक रिटेस्ट आए तो एंट्री लेने के लिए काफ़ी प्रॉफिटेबल हो सकता है और स्टॉप लॉस आपको जो ये कैंडल है ब्रेकआउट वाला उसके नीचे लगाना है। तो आपको वॉच करना है अपने हिसाब से, आपको पोजीशन साइजिंग करनी है जितने में आप कंफर्टेबल हो। और अगर इस अगर अच्छा मूव आएगा आगे तो और तो टारगेट्स काफ़ी अच्छे मिलने के चांस है हमें यहाँ पर। ये स्टॉक को आपको वॉच लिस्ट में ऐड कर लेना है, आने वाले टाइम में काफ़ी प्रॉफिटेबल हो सकता है। तो अगला स्टॉक जो है वो है जी आर एस ई। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इस टाइप का वीक फॉर्म हो रहा था, इसलिए मैंने आपको पहले इसमें नहीं बताया था, पर इसमें काफ़ी अच्छा इसमें ब्रेकआउट आया और ये कैंडल ऐसा फॉर्म हुआ नीचे सप्लाई एब्जॉर्ब करके। तो कल चांस है कि इसमें थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग आए और कोई एरिया इसमें रिटेस्ट हो सकता है। अब देख सकते हैं ये जोन का ब्रेकआउट आया वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जब जब अच्छा इसमें ब्रेकआउट आया तो मूव आया है, तो थोड़ा सा इसमें रिटेस्ट का इंतज़ार करना है हमें। अगर इसमें रिटेस्ट नहीं होता तो ट्रेड आप मत लीजिएगा। इसमें हमें इंतज़ार करना है इसमें रिटेस्ट का, थोड़ा सा रिटेस्ट भी आए छोटे टाइम फ्रेम में तो चांस के आगे अपमूव अच्छा खासा आ सकता है। दीपक फर्टिलाइज़र भी एक इम्पॉर्टेंट एरिया पे है, ये आप देख सकते हैं काफ़ी स्ट्रॉन्ग यहाँ पर डिमांड जोन है, तो आपको वॉच करना है इस लेवल पे। आप देख सकते हैं इसमें ब्रेकआउट आने का चांस है और अगर जैसे इसमें अपमूव आता है तो चांस है कि आगे अच्छा अपमूव आए और काफ़ी अच्छा यहाँ पर हमें रिस्क रिवॉर्ड देखने को मिल सकता है। अब देख सकते हैं ये एरिया एक सप्लाई के लिए इम्पोर्टेंट है, तो ये टारगेट की तरह हमारा काम कर सकता है और ये जो वीक वाला एरिया है ये भी एक टारगेट हो सकता है। और सोना कॉम्स हमने पहले आपको बता के ये रखा हुआ है, तो अभी 50% वाले एरिया में है ये फिबोनाची का, तो यहाँ पर थोड़ा सा इसमें रिट्रेसमेंट आए, एक, एक रिटेस्ट होगा तो बाद अच्छा मूव आने का चांस है ऊपर। और हमारा टारगेट ये है फ़िलहाल और हमें इसे होल्ड करना है काफ़ी अच्छे टाइम तक, तो इसमें काफ़ी ज़्यादा चांस है इसमें अच्छे रिटर्न आने का। हम मैं हमारी एंट्री इसी एरिया के पास थी, मैंने इसे मैं आपको वीडियो में आपको बता दिया था और सेल भी मैंने बता के रखा है। तो अभी ये स्विंग ट्रेड के लिए काफ़ी अच्छा है, जो इसमें मार्केट स्ट्रक्चर फॉर्म हो रहा है उसके हिसाब से ये अभी ये एरिया को वॉच करना है, तो उसमें चांस है कि इसमें इसमें एक अच्छा ब्रेकआउट आए, के बाद प्रॉफिट बुकिंग करने का अच्छा चांस हमें मिल सकता है। और अगर आपको लगता है मेरे चैनल सेल मिलेगी तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।